यहाँ पहली न्यूज ये निकल के आ रही है कि जो आप लोग की ऑल इंडिया काउंसलिंग है, उन्होंने यहाँ पे ये लिया है निर्णय आप लोग के सामने तकनीकी संस्थानों में एक नवंबर से शुरू होगी नए सत्र की कक्षाएं। जी हाँ, उन्होंने कहा है कि एक नवंबर से तकनीकी जो भी बीटेक वाले हैं या फिर एमटेक वाले, जो भी तकनीकी संस्थान से है, उनकी ऑल इंडिया से आई है। यहाँ पर आप लोग को एक नवंबर से आप लोग की कक्षाएँ शुरू हो सकती है। वहीं गाइस यहाँ बता दूँ यहाँ पर कि पता है आप लोगों की I T J E का आप लोग का आ चुका है एडमिट कार्ड, और जो उसमें डेट लिखा हुआ है, तो आप लोग अगर ये समझ रहे हैं कि आप लोग की डेट बढ़ेगी एग्जाम की, तो बिल्कुल नहीं बढ़ेगी। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कह दिया गया है कि हर हालात में परीक्षा सितंबर में होनी चाहिए और होगी ही। तो आप लोग अपनी तैयारी पर लगा दो, जो जो आप लोग ज़िंदगी भर जिसके लिए पढ़ाई की है वो कंप्लीट होना चाहिए। फिर गाइस यहाँ देखिए पच्चीस तक भरे डी एल एड फर्स्ट व सेकेंड ईयर की तब परीक्षा फॉर्म, इसमें ये लिखा गया है कि आप लोगों को पच्चीस तक मौका दिया गया है डी एल एड सत्र दो हज़ार उन्नीस से लेकर इक्कीस वाई सेशन या फिर अठारह से बीस वाई सेशन, जो पिछले वाले हैं, नए वाले नहीं, नए का तो फिलअप हो चुका है ऑलरेडी, जो पिछले वाले हैं उनको कहा गया है कि परीक्षा फॉर्म भरिए, अर्थात उन लोगों का एग्जाम होगा। दोस्तों यहाँ दूसरी खबर निकल के आ रही है कि भागलपुर में ये न्यूज़ है कि भागलपुर को कहा गया है बंद रखने के लिए छः तक मांग की गई है। वहाँ के आदमी जो लोग हैं, सदस्य हैं, वहाँ की मांग की गई है कि भागलपुर को हर हालात में bhagalpur University को बंद की जाए छः आप लोग को सितंबर तक। यहाँ तो दूसरी खबर निकल के आ रही है कि मैट्रिक का जो परीक्षा फॉर्म है दो हज़ार इक्कीस का फॉर्म, वो आज से ऑनलाइन भराया जाएगा। तो आप लोगों को भरना है तो ऑनलाइन भर लीजिए, और परीक्षा इंटर का कल से, तो इसमें ये बात लिखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पर दूसरी खबर निकल के आ रही है आर्य ज्ञान भट्ट विश्वविद्यालय से। जी हाँ, उसमें ये कहा गया है कि बिना परीक्षा प्रमोट होंगे सभी कोर्स के छात्र। वैसे भी दोस्तों ऑलरेडी ए के you promote कर चुका है आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय। तो आप इसके बारे में क्या कहना है, नीचे अपना राय दीजिए, नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। वहीं गाइस दूसरी खबर निकल के आ रही है कि टी एम बी यू, ठीक है, tilak Majhi University में ये खबर निकल के आ रही है कि tilak Majhi University में एकेडमिक काउंसलिंग की बैठक आज होने वाली है और देखिए क्या फैसला होता है, जिसमें आप लोग को एग्जाम से लेकर हर एक चीज़ का फैसला होगी। तो आप लोग को देखना है तो देख लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर अगली बात मैं खबर बात करूँ तो अगली खबर यहाँ पर ये है कि ओ एम आर सीट पर दो घंटे की एग्जाम लेने के बारे में विचार किया गया है एकेडमिक काउंसलिंग के द्वारा। तो लेकिन अभी इस पर मुहर नहीं लगी है, जैसी लगेगी मैं आप लोगों को बता दूंगा। वहीं गाइस यहाँ पर यूजीसी ने साफ साफ फिर से एक घोषणा कर दी है, पूरी तरीके से यहाँ पर न्याय कर दी है कि परीक्षाएं कराए बिना डिग्री देने का निर्णय ये राज्य नहीं कर सकते, यूजीसी के ये हाथ में रहेगी, बिना आप एग्जाम दिए हुए आप किसी को भी डिग्री नहीं बांट सकते, इस पर यहाँ पर कही गई है। तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि आज न कल आपकी लेट लतीफ़ एग्जाम होगी तो होगी तो होगी। दोस्तों जब बात चली एग्जाम की तो बता दूं कि Patna university भी part one, part two and part three की एग्जाम की डेट आप लोगों को कही गई है अक्टूबर में लेंगे। मैंने वीडियो बना दी फ्रेंड्स, लेकिन आप लोगों ने देखना भूल गया। तो अगर आप लोग देखना है तो देखो यहाँ पर आई बटन पर लिंक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है वो, जिसमें आप लोग को Patna university एंट्रेंस एग्जाम की भी अपडेट दी गई है, जाकर देख लेना आप लोग। दोस्तों अब आगे चलते हैं नेक्स्ट।
नेक्स्ट अपडेट दोस्तों यहाँ पर ये है कि जो bihar University है उन्होंने कहा है कि सितंबर में होगी विश्वविद्यालय की परीक्षा। जी हाँ, bihar University ने कहा गया है कि सितंबर में आपकी हो सकती है विश्वविद्यालय की परीक्षा है, तो यहाँ पर देख लेना। और यहाँ पर कही गई कि ओ एम आर सीट पर भी होगी, हो सके तो छोटी परीक्षाएं ऑनलाइन भी ली जा सकती है। और सोशल डिस्टेंस का पालन किया जाएगा। छः के बाद हो सकती है परीक्षा बोर्ड की बैठक और छोटी परीक्षाएं करा सकते हैं ऑनलाइन। यहाँ तक कि स्नातक और पीजी की परीक्षाएं लंबित है, वो भी दोस्तों जल्द होने की यहाँ पर कारगर बताई गई है। तो अगर आप लोग को देखना है तो यहाँ पर देख लो। अगर आप लोग को ये सब पेपर कटिंग चाहिए तो मैं अपने जो मेरा टेलीग्राम हैंडल है वहाँ आप लोग फॉलो किए होंगे तो वहाँ मैं फॉलो यहाँ भेज दूंगा, सेंड कर दूंगा। नहीं तो मैं अपने इंस्टाग्राम पर डीपी लगा दूँ, लगा दिया करूँगा ताकि आप वहाँ से देख सकते हैं। वहीं का दोस्तों यहाँ पर आ रही खबर जयप्रकाश से, पता है कि जयप्रकाश का ऑफिशियल वेबसाइट नहीं है तो मुझे फेसबुक से ही इनका हर कुछ उठाना पड़ता है, जिसमें ये नोटिस निकल के आई है कि जो भी दोस्तों यहाँ पर स्नातक तृतीय खंड वाले हैं पंद्रह से अठारह, स्नातक तृतीय खंड सोलह से उन्नीस का भी अंक पत्र महाविद्यालय में भेज दिया गया है। जिन जिन को लाना है जाकर ले आइए। इसी पर यहाँ पर एक खबर दी गई है। वहीं एग्जाम को लेकर अभी तक यहाँ पर कोई भी अपडेट नहीं दी गई है। वहीं के बता दूं यहाँ पर क्या है खबर एक आई है आप लोग को कि जो दरोगा भर्ती आई है बिहार में, उसमें क्या है हुआ है मामला कि जो फाइनल ईयर के छात्र है वो full fill up form fill up नहीं कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों वहाँ पर सभी स्टूडेंट्स मिलकर बैठक बना रहे हैं कि एग्जाम का रिजल्ट नहीं आया है तो अभी फॉर्म कैसे फिलअप करें, एपिंग वालों को मौका दिया जाए या फिर नहीं जाए। इसी पर दोस्तों बैठक होने वाली है। तो यहाँ पर पत्र लिखी गई है, पत्र में अगर आपको भी जाना है, शामिल होना है तो मैं इस पत्र को अपने इंस्टाग्राम पर लगा दूंगा, जाकर देख लेना, इसमें एड्रेस लिखा हुआ है। नहीं तो मैं इसे अपने टेलीग्राम हैंडल भेज दूंगा, जाके वहाँ से आप देख लेना। आगे चल गाइस यहाँ बता दो, यहाँ एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जेईई मेंस से। दोस्तों अगर आपका भी जेईई मेंस देने का एग्जाम है तो मैं बता दूं कि आप लोग को एग्जाम देने से पहले एक आप लोग को डिक्लेरेशन फॉर्म भरनी पड़ेगी। जी हाँ सही सुना, आप लोग को एक डिक्लेरेशन फॉर्म भरनी पड़ेगी जिसमें आप लोग को यहाँ पर सहमत बनानी पड़ेगी भाई कि हाँ कि हम मुझे बुखार नहीं है या फिर मुझे सर्दी खांसी नहीं है। तो यहाँ पर क्या है कि जेईई मेंस के एग्जाम होने के बाद में लोग हंगामा कर बैठे हैं कि आखिर एंट्रेंस एग्जाम होगी तो कैसे होगी। वहीं गाइस यहाँ पे एक और अपडेट गया कि चार पेज का आप लोग की एडमिट कार्ड दिया जाएगा। जी हाँ, चार पेज का जो चार पेज है वो एडमिट कार्ड आप लोग को जारी किया गया है जिसमें बहुत बड़े बड़े गाइडलाइंस लिखे हुए हैं। तो यहाँ पर अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट। तो गाइस यहाँ पर अगली अपडेट निकल के आ रही है पटना जो Patna university है उससे, इसमें यह कहा गया है कि सितंबर के सप्ताह पहले सप्ताह में हो सके तो स्नातक की परीक्षा ली जाएगी। जी हाँ, मैंने सही कहा आप लोग को। दोस्तों मैं बता दूं कि आप जो है Patna university online entrance exam नहीं लेगी, ये ओ एम आर सीट पर आपको बुला कर ही लेगी। मैंने वीडियो बना दी है, मैंने समझा दी है, मैंने पहले ही कहा कि आई बटन पर वीडियो अवेलेबल है, देखनी है तो जरूर देखिए। आगे चलते तो गाइस यहाँ पर अगली खबर निकल के आ रही है कि जो भी नीट वाले हैं उनकी सरकारी जो स्कूल होगी या फिर कॉलेज होगी वहाँ आप लोग की परीक्षा केंद्र दी जाएगी। जी हाँ सही सुना, वहाँ आप लोग की परीक्षा केंद्र दी जाएगी, तो आप लोग जाकर एग्जाम दे सकते। तो गाइस आज की वीडियो कैसी लगी जरूर बताना, और मेरे ख्याल से वीडियो जरूर पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आए तो हमेशा इसको लाइक भी करना है, दोस्तों के साथ में शेयर भी करना है, सब्सक्राइब भी करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, गुड बाय।